नेक्स्ट एपिसोड के लिए 100 लाइक्स का टारगेट है। अगर आप नेक्स्ट एपिसोड सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो पर 100 लाइक्स का टारगेट कम्प्लीट करवा दीजिएगा। जैसे ही इस वीडियो पर 100 लाइक्स कम्प्लीट हो जाएगा, आपको नेक्स्ट एपिसोड मिल जाएगा आप बिलकुल सही थी आप बिलकुल एक हाटलिस इंसान है जिसके अंदर दिल नाम का कोई चीज ही नहीं है दिल के जगह पर पत्थर लेकर घूम रहे हैं अगर कभी इस पत्थर को उतार कर दिल लगा लिया होता तो शायद आपको समझ में आता कि आपने कितना बड़ा गुन कर दोगी अगर तुम मुझे माफ कर दो की तो फिर मैं अभी के अभी तुम से माफी मानने के लिए तैयार हूँ तरिशा I AM आइं सो सोरी मुझे माफ कर दो मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं आगे से ऐसी कोई गलती नहीं करूंगा जिस वजह से तुम्हारा या किसी और का दिल तूटे विवान की बातों को सुन तृषा हैरानी से विवान को देखने लगी तभी तृषा के ड्राइवर ने बुला लिया इसके बाद वह वहां से बिना कोई जवाब दिये ही चली गई जिस जगह पर तृषा जा रही थी वहां तक पहुंचते पहुंचते उसे रात हो चुकी थी वह वापस मुंबई नहीं आ सकती थी इसलिए वह एक होटल में रात गुज़ने के बारे में सोचने लगी जब वह होटल में रूम बुक करने के लिए गई तो रिसेप्शनिस्ट ने तृषा से कहा सौरी मैं पर अभी अभी एक सर ने आपसे पहले ही आखिरी कमरा भी बुक कर लिया जिस वज़े से आप फिलहाल इस होटल में कोई भी कमरा खाली नहीं है रिसेप्शनिस्ट की बातों को सुनते ही तृषा काफी ज़्यादा उदास हो गए क्योंकि उसे जगह पर एक ही होटल था जहां पर भी कमरा खाली नहीं था इसलिए अब उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह कहा पर रहने के लिए जाएगी तभी पीछे से विवाद में कहा अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो तुम मेरे साथ मेरे कमरे में रह सकती हो विवान की बात सुनते ही तृषा ने कहा नो थैंक्यू मैं खुद मैनेज कर लूनगी आपको मेरे लिए परिशान होने की जरूरत नहीं है इतना कहकर चूस वहां से चली गई तृषा के वहां से जाने के बाद विवान बिना किसी भाव के अपने कमरे में चला किया वही तृषा गाड़ी में जाकर बैट गए तभी अचानक बहुत तेज बारिश होने लगी जिस वज़े से तृषा बारिश में पूरी तरह से भीग गई उपर कमरे से विवान सब कुछ देख रहा था जब विवान को और ज्यादा बरदाश्ट नहीं हुआ तो वह नीचे तृषा के पास जाने लगा और उसे जबरदस्ती अपने साथ कमरे में लेकर चलाया कमरे में आने के बाद तृषा ने विवान से कहा आपकी हिम्मत कैसे हुई हमें वहाँ से यहाँ पर लेकर आने की अगर हम वहाँ पर मर भी जाते तो फिर आपको क्या फर पढ़ता आप तो अपनी जिंदगी सुकून से अच्छी रहे है ना तृषा की बात सुन विवान ने कहा तुम्हें तो इस बात से खुश होना चाहिए कि मुझे तुम्हारे तकलीफ से फर्क पढ़ रहा है और अगर तुम खुश नहीं हो तो फिर में कुछ नहीं कर सकता इतना कहकर विवान में तृषा के तरफ टौवल को आगे बढ़ते हुए कहा जल्दी से फ्रेश हो जाओ वरना तुम बीमार पर जाओगी विवान की बातों को सुनते ही तृषा टौवल लेकर वहां से चली गई जिसे देखकर विवान के चेहरे पर एक मुस्कान आ गया कुछ देर बाद तृषा जाकर बैड़ पर लेट गई ऐसा लग रहा था जैसे उसकी तबियत थोड़ी सी खराब है जिस वज़े से वह बैड़ पर लेट पर ब्लैंकिट लेने लगी जिसे देखकर विवान ने तृषा से पूछा क्या हुआ तृषा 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 कोई जवाब नहीं दे रही थी जिस वज़े से विवान तृषा के पास जाने लगा जैसे ही विवान का हाथ तृषा को काफी ज़्यादा फीव है और वह बेहोश हो चुकी है ये देखते ही वह काफी ज़्यादा परेशान होने लगा और वह परेशान होने के बाद तुरंथ ही रिसेप्शनिस्ट को कॉल करके किसी डॉक्टर का इंतजाम करने के लिए बोला लेकिन जब विवान को पता चला कि व दोक्टर ने कहा विवान पहले तो तुम चेक करो कि उसे इंसान के सिर के अलावा पूरी बॉडी ठंडी तो नहीं पढ़ रही है अगर उसकी बॉडी ठंडी पढ़ रही है तो फिर यह प्रॉबलम वाली बात है उसके सर को ठंडा करने की कोशिश करो और उसके बॉडी को बहुत ज्यादा है। सुबह त्रिशा ने विवान को अपने पास देखा तो वह काफी ज्यादा हैरान हो गए और वह अचानक की विवान को दोनों हाथों से जोर से धक्का दे देती है जिस वज़ेसे विवान बैज से नीचे गिर गया। से कुछ चेक करने लगा इसके बाद वह तुरंधी अपने शर्ट को पहनते हुए बोला तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ मैं नाश्ता लेकर आता हूँ। इतना कहकर विवान वहां से चला गया विवान के वहां से जाते हैं तृशा खुद को देखने लगी जब उसने देखा कि उसके कपड़े तो बिलकुल ठीक है तो वह एक सुकून की सांस लेने लगी तभी उसकी नजर पास में ही एक शीशे की बोल पर पड़ी। जिसे देखते ही उसे समझ में आ गया कि विवान उसके पास क्यों सो रहा था और वह चुप चाप फ्रेश होने के लिए वाश्रूम में चली गई कुछ ही देर बाद विवान वापस कमरे में आया। तो तुरिशा बैड पर आराम कर रही थी जिसे देखकर विवान ने तुम नाश्ता कर लो मैं तब तक फ्रेश हो जाता हूं। तुम ज्यादा मत सोचो तुम बस अपना ख्यार रखो और हम जाते वक्त तुम्हारा चेक अप भी करके जाएंगे। अंदर आया तो उसने घर के हॉल में सब लोगों को बहुत ही ज्यादा परिशान होकर बैठे हुए देखा जिसे देखते ही वह कनफ्यूज होकर आदित्य से पूछने लगा यहां पर हो क्या रहा है सब लोग यहां पर ऐसे क्यों बैठे हुए हैं। जैसे ही आदित्य ने विवान का सवाल सुन जैसे ही वह विवान के तरफ देखने लगा। लेकिन कोई भी कुछ भी जवाब देता उसे पहले ही विरेंद जी ने विवान के गाल पर एक जोरदार थप पर ज़र दिया जिसे देख कर हर कोई काफी ज़्यादा हैरान थे। तभी जागृती जी ने कहा भाई साहब पहले हम विवान से बात तो कर लेते क्या पता जो कुछ भी हम देख रहे हैं वो सच ना हो। ज़्यादा कन्फ्यूज लग रहा था क्योंकि उसे कुछ भी पता ही नहीं था जो गलती उसने की थी उसके लिए सब ने उसे माफ कर दिया था पर अब ऐसी कौन सी गलती करती है जो सब लोग उसे इतनी बातें सुन रहे हैं विरेंद जी के गुस्से को देखकर विवान समझ गया कि कुछ बहुत गलत हुअ है जिस वजह से वह आदित्य की तरफ देखने लगा परी बातें साफ साफ सब लोगों को बता दिया जिसे सुनने के बाद वीरेंद जी को ऐसा लगा जैसे उन्होंने इस बार विवान के साथ गलत किया तभी विवान को याद आया कि तृषा के घर पर भी वह सब कुछ पता चल चुका होगा इसलिए वह तुरंथ तृषा को कॉ अच्छे से बातें कर रहे थे तभी तृषा ने वसंधरा जी के तरफ देखते हुए कहा मॉम जब मुझे फीवा होता है तो आप मेरे लिए सूप बना देते हो ना आज भी आप मेरे लिए सूप बना दो तृषा की बात सुनते ही कोमल जी ने तृषा से परेशानी भारी लहजे में पूछा क्या हुआ तृषा क्या तुम बीमार हो कोमल जी के सवाल को सुनते हुए तृषा ने कहा हाचाचा वह कल मैं जिस होटल में रहने के लिए गई थी वहाँ पर कोई कमरा खाली नहीं था तो इसलिए मैं बाहर गाड़ी में सोने के लिए चली गई पर बार पाती उन्होंने पूरी रात मेरी देख भाल की सुबह वह मुझे डॉक्टर के पास भी लेकर गए और डॉक्टर को दिखाने के बाद ही मुझे घर भेजा तृषा की बात सुनते ही मृत्यून जय ने अचानक तृषा को वह तस्वीर दिखाते हुए पूछा क्या कल रात तुम दोनों इस कमरे में थे। क्योंकि यह तस्वीर विवान भाई की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकता हैं यह बात सच है कि परिवार की नजरों में विवान भाई की इमेज खराब हो सकती है पर दुनिया की नजरों में नहीं यह त्रिशा की बर्बादी का खेल खेला गया था। उनकी यही सबसे खास बात है कि वह एक ही गलती बार-बार नहीं करते। इतना कहने के बाद इशानवी वहां से चली गई इशानवी की बातों को सुन तरिशा के दिमाग में कुछ चलने लगा और वह भी अपने कमरे में जाने लगी। वही दूसरी तरफ विवान तरिशा से मिलने के लिए अगनेहुतरी पेलेस जा रहा था लेकिन तभी अचानक विवान की गाड़ी का एकसीडेंट हो गया। जैसे ही सिंधानिया फैमिली को इसकी खबर मिली वैसे ही वह सब लोग तुरंधी अस्पताल के लिए निकल गए। विवान की हालत काफी ज्यादा नाजुक थी उसे काफी गहली चोट आई थी। जैसे ही इशानवी को इसके बारे में पता चला वैसे ही वह नीचे दौरने लगी। अग्निहुत्री फैमिली के सारे लोगों ने जैसे ही इशानवी को परेशान होकर दौरते हुए देखा तो वसुंधरा जी ने पूछा इशानवी क्या हुआ तो मैसे दौर क्यों रही हो। वसुंधरा जी का सवाल सुनते ही इशानवी ने जवाब देते हुए कहा वह घर से फोन आया था भाई का एक्सीडेंट हो गया है इसलिए मैं अस्पताल जा रही हूँ इतना कहकर इशानवी वहां से जाने लगी इशानवी के साथ मृत्यूंजे भी वहां से निकल गया सब लोग जैसे ही अस्पताल पहुँचे तो उन्हें पता चला की विवान की हालत काफी ज्यादा खराब है मृत्यूंजे को पता नहीं था की विवान का एक्सीडेंट हुआ है क्योंकि इशानवी ने किसी का नाम नहीं दिया था जैसे ही विवान के बारे में पता चला मृत्यूंजे तुरंती अपने घर में फोन करके सब को बताने लगा जैसे ही तृषा को विवान के एक्सीडेंट होने वाली बात पता चली वैसे ही वह भी अस्पताल जाने की जिद करने लगी जिसे देख कर वसुंधरा जी ने कहा ठीक है तृषा तुम चली जाना पहले थोड़ा सा आराम कर उसके बाद चली जाना तुम्हारी भी तो तबियत खराब है ना वसुंधरा जी की बात सुनते ही तृषा ने कहा नहीं मौम मुझे जाना है प्लीज आप मुझे जाने दीजिए मुझे पता है तस्वीर वाली बात पता चलने के बाद जरूर कुछ हुआ होगा जिस वजह से विवान घर से निकल गए होंगे वरना सुबह तक तो वह मेरे साथ काफी जादा खुश थे इतना कहकर तृषा रोने लगी तृषा को ऐसे रोता हुआ देख जितेश जी और जैप्रकाश जी दोनों ही एक दूसरे को देखने लगे क्योंकि उन्हें समझ में आ चुका था कि तृषा की दिल में विवान के लिए फिलिंग्स है जब वसुंधरा जी और कोमल जी तृषा को जाने से रोक रहे थे तभी जैप्रकाश जी ने तृषा की तरफ देखते हुए कहा ठीक है तृषा अगर तुम जाना चाहती हो तो फिर हम तुम ही लेकर चलेंगे चलो जैप्रकाश जी और जितेश जी दोनों ही तृषा को लेकर अस्पताल की तरफ निकल गए तृषा गाड़ी में भी बहुत ज्यादा रो रही थी जिसे देखकर जितेश जी ने तृषा से पूछा तृषा सच सच बताना तुम भी वहां से बहुत ज्यादा प्यार करती हो ना अगर तुम पहले से ही विवान से प्यार करती थी तो फिर तुमने हम सबसे कहा की नहीं जितेश जी के सवाल को सुनते ही तृषा ने कहा हा चाचू मैं विवान से बहुत प्यार करती हूँ ये बात मुझे पहले बिल्कुल भी समझ नहीं आए इसलिए मैंने किसी को बताना जरूरी नहीं समझा पर अब मैं सब को बता सकती ह कि मैं विवान से बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ और मैं उसके बगर नहीं जी सकती। तृषा की बातों को सुन जितेश जी जैप्रकाश जी के तरफ देखने लगे वह दोनों ही एक गहली सांस लेने लगी उन्होंने दोबारा कुछ भी नहीं कहा। कुछ ही देर बाद तीनों अस्पताल पहुंच गए अस्पताल पहुंचने के बाद तृषा को पता चला कि विवान की खालत बहुत ही ज्यादा खराब है डॉक्टर ने कहा है कि उसकी जान बचाना भी शायद मुम्किन नहीं हो सकता। ये बात सुनते ही तृषा बहुत ही ज्यादा रोने इश्यू तुम्हें पता है ना कि हम कमजोर नहीं पर सकते। अगर हम कमजोर पर जाएंगे तो फिर बड़ी मामी को कौन संभालेगा। आदित्य की बातों को सुन इशानवी खुद को संभालने लगी वही ओप्रेशन थियेटर में तीन घंटे हो चुके थे लेकिन अब तक ओप्रेशन चल रहा था इस चीज को देखकर आदित्य और भी ज्यादा परेशान होने लगा। अब हमने उनके साथ नहीं दिया इशानवी को भरोसा था उन पर इसलिए वह हम सबसे लड़ पड़ी। कुशांग की बातों को सुनते ही आदित्य ने कहा गलती हो गई हमसे कुशांग जो हमने विवान को सपोर्ट नहीं किया गलती हमसे भी हुई थी पर कभी भी उसने हमें हमारी गलती के लिए हमें डाटा नहीं था। उसने हमेशा हमारी गलती को सुधारने के लिए हमें मौका दिया पर हम ही उसे कभी मौका नहीं दे पाए क्योंकि हमें उसे पर भरोसा था ही नहीं जो भरोसा उसने हम पर किया था हम उसका 1% भरोसा भी उसे पर नहीं कर पाए। तभी कुशान्क ने कहा, आपने बिल्कुल सही कहा भाई अगनेहुत्री फैमिली नहीं पता था कि विवान भाई कैसे हैं पर हम जानते थे हमने भी उनका भरोसा नहीं किया, उनकी तकलीफ को हम ही नहीं समझ पाए। पहली बार था जब सिंधानिया परिवार के किसी बच्चे के उपर हाथ उठाया गया था, सब लोगों के दिमाग में बस एक ही सवाल चल रहे थे कि उन्होंने विवान का भरोसा क्यूं नहीं किया, सब लोग इसी बात को लेकर सबसे ज़्यादा परेशान थे उपासना जी ब डॉक्टर की बातों को सुनकर ईशानवी अचानक ही रोते हुए बैट गए कुछ देर भी विवान को आईसी उमें शिफ्ट कर दिया अभी भी विवान की हालत ज्यादा अच्छी नहीं थी ऐसे ही 12 घंटे बीद गए इन 12 घंटे में तरिशा विवान के पास ही बैटी हुई थी वह विवान को छोड़ कर कहीं नहीं जाना चाहती थी इशानवी भी बाहर ही बैट कर होश में आने का इंतजार कर रही थी जब सब लोग बाहर बैट कर विवान के होश में आने का इंतजार कर रहे थे तब ही अचानक सारांच डॉलते हुए आया और सब लोगों की तरफ देखते हुए बोला भाई का एक्सीडेंट किसी ने जानबूट कर किया है मुझे उसकी इंफॉर्मेशन मिल चुकी है सारांच की बात सुनते ही हर कोई हैरान हो गया वहीं आदिते और कुशानक दोनों ही सारांच के साथ वहां से चले गए इशानवी फिलहाल कुछ नहीं करना चाहती थी इसलिए वह वहीं पर बैटी हुई थी 24 गंटे होने को आये थे पर अब तक विवान को होश नहीं आया था डॉक्टर भी काफी ज्यादा परेशान लग रहे थे क्योंकि विवान की हालत और भी ज्यादा खराब हो रही थी त्रिशा बाहर बैट कर रो रही थी क्योंकि डॉक्टर के मताबिक शायद वह लोग विवान को बचा नहीं पाएंगे वही विवान बेहोशी में वह सपना देख रहा था विवान ने खुद को एक अंधेरी कमरे में पाया जहां थोड़ी सी भी रोशनी नहीं थी जिसे देख कर विवान ने खुद से ही कहा ये कौन सी जगह है मैं तो बेहोश था फिर में यहां पर कैसे पहुँचा और यहां इतना अंधेरा क्यों है विवान के दिमाग में बहुत सारे सवाल चल रहे थे जिसका जवाब उसके पास नहीं था जिस वज़ैसे वह अपने आसपास देखने लगा और वह अपने आसपास देखने के बाद चिलाते हुए बोला क्या को यहां पर है प्लीज यहां की लाइट अन कर दो तभी कहीं से एक फॉक्स लाइट जलने लगी जो विवान के सामने किसी के उपर पर रही थी वहाँ पर विवान ने एक छोटे से बच्चे को दिखा बच्चों को देखते ही विवान कंफ्यूज होकर बच्चे की तरफ देखने लगा वह बच्चा धीरे धीरे करते हुए विवान के तरफ आगे बढ़ने लगा जिसे देखकर विवान भी उसे बच्चों के तरफ जाने लगा वह बच्चा एक छोटी सी लड़की थी बहुत ही ज्यादा क्यूट थी उस बच्ची को देखते ही विवान उसे बच्ची के पास जाकर उसे अपने कोर्ट में उठा लेता है और गोद में उठते ही वह बच्ची से पूछने लगा बेटा तुम कौन हो और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो और तुम्हारे माबाप कहा पर है तभी वह बच्चे अपनी क्यूट वोइस में बोली ओहो पापा आप अपनी बेली को भी नहीं पहचान पाए मैं आपकी बेली हूँ उस बच्ची की बातों को सुन विवान ने कहा तुम्हारा मतलब बेटी तभी बच्ची बोली हाँ वही बच्ची की बात सुनते ही विवान बच्ची के तरफ देखने लगा तभी बच्ची ने फिर से कहा हम आपके यहां से जाने से लोग ने आये हैं आप हमारे आले से पहले ही हमें छोल के जा रहे हो इसलिए हम आपको जाने से लोग रहे हैं हमें छोल के मत जाओ पापा हम तो अभी इस दुनिया में आई भी नहीं तो आप हमें छोल के कैसे जा सकते हैं हम आपको जाने नहीं देंगे बच्ची की क्यूट सी बातों को सुन विवान मुस्कुराने लगा और मुस्कुराने के बाद बच्ची के गालों पर चूंते हुए बोला ठीक है मेरी प्यारी बच्ची मैं नहीं जाओंगा अब तुम खुश मैं वापस जा रहा हूं और वापस जाने के बाद तुम्हारे आने का इंतजार करूंगा और तुम भी जल्दी आ जाना विवान की बाद सुनते ही बच्ची ने कहा मैं तो 9 महीने बाद आही जाओंगी पर हमारे आले से पहले जाकर हमारी मम्मी से शादी कर लो अगर शादी नहीं करोगे तो पापा नहीं कहूंगी पैदा होने के बाद अपने लिए ने पापा को ढूरूंगी तो जाओ जाकर जल्दी से शादी करो बच्ची की बात सुन विवान ने मुस्कुराते हुए कहा ठीक है मैं जाकर आपकी मम्मी से शादी करता हूँ और आपके आने की तैयारी भी करूंगा अब तो खुश है ना इतना कहकर विवान ने बच्ची को अपने गोड से उतार दिया विवान के उतरते ही वह बच्ची थोड़ा आगे चली गई और आगे जाने के बाद वह बच्ची पीछे मुल कर विवान के तरफ देखकर एक क्यूट सी स्माइल देने लगी फिर वह बच्ची अचानकी गायब हो गई बच्ची के गायब होते ही विवान भी होश में आ गया जिस वक्त विवान होश में आया उसे वक्त उसके पास कोई नहीं था तभी एक नज ने देखा कि विवान होश में आ गया है ये देखते ही वह तुरंथ ही डॉक्टर को बुल रहे थे जब उसे इस बात का एसास हुआ कि वहाँ पर त्रिशा नहीं है तो वह काफी ज़्यादा उदास हो गया। प्लीज मुझे वहाँ पर ले चलिए। विवान इतना कहकर अपने दिल पर उंगली रखते हुए त्रिशा को दिखाने लगी जिसे देखकर त्रिशा विवान के सीने को जाकर छूते हुए बोली क्या यहाँ पर मैं अभी डॉक्टर को बुलाती हूँ यहाँ पर दर्द होना काफी बढ़ा हो सकता है। इतना कहकर त्रिशा वहां से जाने लगी लेकिन तभी विवान ने त्रिशा का हाथ पकड़ लिया जिसे देखकर त्रिशा कन्फ्यूज होकर विवान के तरफ देखने लगी तभी विवान ने कहा मुझे तुम से शादी करनी है त्रिशा वह भी अभी और इसी वक्त और तुम ये सारी बातें मत सोचो सारा इंतजाम में खुद कर दूनगा तो बस ये कहो कि तुम मुझसे शादी करने के लिए तैयार हो या नहीं अगर नहीं तो फिर मैं तुम्हारे साथ जबर्दस्ती नहीं करूंगा पर अगर हाँ तो फिर हम अभी शादी करेंगे। लोग हमसे बहुत ज्यादा नाराज होंगे। तृशा की बातों को सुन विवान मुस्कुराते हुए तृशा को गले लगा लेता है फिर वह। तृशा से बोला तुम टेंशन मत लो मैं सब कुछ खुद संभाल लूनगा और अगर कोई हमारी शादी के लिए नहीं माना तो फ करनी है तो फिर हमें मेरेज रिजिस्टार आफिस जाना होगा मैं चाहता हूं कि तुम दोनों कानूनी तौर से शादी करो बाकी दुनिया वालों को दिखाने के लिए बाद में शादी कर लेना। बताना नहीं चाहता था इसलिए मैंने अगनिहुतरी फैमली को वापस यहां से भेज दिया। मृत्यून जय की बात सुन तृशा कनफ्यूज होकर तीनों के तरफ देखने लगी तभी इशानवी ने कहा तुम टेंशन मत लो भाई जब होश में आये थे तभी उन्होंने मृत्यून जय से तुम से शादी करने वाली बात के बारे में पूछ लिया था और मृत्यून जय तो किसी और को ही ढूण रही थी मृत्यून जय ने यह बात नोटिस कर लिया था सब लोगों के वहां से जाते ही शानवी विवान के पास बैट गई और विवान का हाल चाल पूछने लगी तभी मृत्यून जय के बिन के अंदर वापस आया और वापस आते ही मृत्यून जय प्यार करता हूं त्रिशा से पर मैं प्यार दिख नहीं सकता, मैं किसी से जाकर प्यार से बात नहीं करता, पर इसका मतलब यह नहीं कि मैं किसी से प्यार नहीं कर सकता, मैंने जो गलती की है उसके लिए त्रिशा मुझे कभी माफ नहीं करेगी और यह सही है मैं यही दिजब क पहचानता था उसने विवान को भी बहुत अच्छे से पहचाना था। वह जानता था विवान सच्चा है वह किसी के साथ धोखाधरी नहीं करता वह जिसके साथ रिष्टा निभाता है वह शिद्दत से निभाता है। बस विवान ने एक गलती की थी जो गलती उसे पर बहुत तबी मृत्यून जय ने कहा ऐसी बात नहीं है विवान थ्रिशा तुम से बहुत ज्यादा प्यार करती है अगर वह तुमसे प्यार नहीं करती तो वह रोती नहीं तुम्हारी हालत के बारे में सुनकर वह यहीं परती चाचु उससे कुछ टाइम के लिए यहां से ले कर गए उ मृत्यून जय ने हमें सिरहिला दिया जिसे देखते ही विवान ने कहा मुझे तृषा से शादी करनी है वह भी आज मैं अब तृषा को अपने से दूर नहीं रखना चाहता मृत्यून जय ने जैसे ही विवान की बात को सुना वैसे ही वह थोड़ा सा हैरान तो हुआ लेकि बाकी सब लोग अस्पताल पहुँचे तब किसी ने भी विवान को केबिन में नहीं देखा तो सब लोग बहुत ही ज्यादा परेशान होने लगे और डॉक्टर को बुलाने लगे जिसे देखने के बाद उपासना जी अचानक सोफे पर बैठते हुए बोली कहीं हमारा सुरेश जी ने एक गहली सांस लेते हुए कहा जब अपनों का साथ ना मिले जब अपनों से भरोसा ना मिले तो इनसान को अकेला कर देता है और जब कोई खुद को अकेला समझने लगता है तो वह परिवार से दूर जाने से भी नहीं करता अगर सच में ऐसा हुआ तो पता नहीं हो सकता बड़ी मामू मैं भाई को घर छोड़ कर जाने नहीं दूनगा और फिलहाल वह बहुत ही ज्यादा बीमार है उनकी तबियत इतनी अच्छी नहीं है कि वह यहां से दूर जाए उनका अभी भी ट्रीटमेंट चल रहा है मैं उन्हें कहीं से भी ढूंड कर लेकर आ त्रिशा और विवान दोनों मंदिर में शादी करने वाले थे पंडित जी के सामने और भगवान को साक्षी मान कर दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली विवान ने पहले से ही त्रिशा के लिए मंदल सूत्र का इंतजाम करके रखा था जैसे ही दोनों की शादी हो रही थ सुनते ही इशानवी ने कहा आप गलत समझते हैं मृत्यूंजे हम आपसे नाराज नहीं है वह बस हालत ही ऐसे हो गए कि हमें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि हमें क्या करना चाहिए पर हमें एक बात अच्छे से पता थी कि विवान भाई त्रिशा की बदनामी करने की कोशिश क भी नहीं करेंगे आपको पता है बच्पन में हमने एक बहुत बड़ी शैतानी की थी जिस वजह से कुछांग भाई की जान पर बनाई थी विवान भाई ने वह गलती अपने उपर ले ली क्योंकि उन्हें डर था कि अगर कोई हमें पनिश्मेंट देंगे तो शायद हम बह देखने लगा तभी मृत्यूंजे ने इशानवी को अपने गले से लगा लिया वही त्रिशा और विवान की शादी भी संपन हो चुकी थी दोनों बहुत ही ज्यादा खुश थे तभी पंडित जी ने कहा आप दोनों की शादी संपन हुई आप जाकर अपनी बढ़ों का आ आशिरवाद ले लीजिए पंडित जी की बात सुनते ही विवान मृत्यूंजे की तरफ देखने लगा तभी त्रिशा ने अचानक ही मृत्यूंजे के पैर चूलिये जिसे देखकर मृत्यूंजे काफी ज्यादा हैरान हो गया पर वह बहुत ही खुशी से दोनों को देने लगा वही विवान खड़ा था ये देखकर मृत्यूंजे विवान के तरफ देखने लगा तभी विवान ने कहा भूलो मत कि तुम भी मेरी छोटी बहन के पती हो इसलिए हम दोनों के लिए यही बहतर होगा कि हम दोनों एक दूसरे के पैरों से दूर ही रहे विवान इतना कहा ही था कि तभी अचानक विवान के सिर में काफी ज्यादा दर्द होने लगा जिस वज़े से वह अचानक वहाँ पर गिरने वाला था। लेकिन मृत्युन जय ने उसे संभाल लिया जिसे देखते ही त्रिशा ने कहा मुझे लगता है हमें वापस विवान को अस्पताल लेकर जाना चाहिए अभी भी उनकी तबियत ठीक नहीं हुई है इन्हें अभी भी ट्रीटमेंट की जरूरत है त्रिशा की बात सुनते ही इश को सुना पैसे ही वह विवान को लेकर तुरंध ही अस्पताल के लिए निकल गए कुछ ही देर बाद वह सब लोग अस्पताल पहुंच गए अस्पताल पहुंचते ही मृत्युन जय तुरंध ही विवान को केबिन के अंदर ले गया फिलहाल केबिन में कोई नहीं था सब लो विवान के पास ही बैटी हुई थी विवान थोड़े टाइम के लिए सो गया ये देखकर त्रिशा मृत्यून जे और ईशानवी तीनों ही केबिन से बाहर निकाल कर आए। और जैसे ही दोनों फैमिलायों ने विवान को आराम करते हुए देखा तो सब लोग एक सुकून की सांस लेने लगे। आदित्य की बातों को सुना वैसे ही वह अपने पैर को थोड़ा उपर उठा देता है जिसे देखकर सब लोग कन्फ्यूज होकर विवान को देखने लगे तभी विवान ने कहा अभी अभी तो तुम ने कहा कि तुम मेरे पर को पकड़ कर माफी मांगना चाहते हो तो फिर मेरे पैर तो पकड़ो और माफी मांगलो मैंने मना ही किया है माफी मांगने से विवान की बात सुनते ही सब लोग आदित्य की तरफ देखने लगे वही आदित्य समझ गया कि विवान आदित्य के साथ मजाक कर रहा है जिसे समझते ही वह अचानक विवान से गले लगा लेत विवान की बात सुनते ही आदित्य कुशांक शोभित और सारांच चारों ही एक दूसरे की तरफ देखने लगी तभी केबिन का दरवाजा खुला मृत्यून जै इशानवी और तृषा तीनों ही अंदर आये जैसे ही तीनों ने सब लोगों को देखा तो वह तीनों एक दूसर को बुला लूंगी तृषा की बात सुन विवान ने कहा मैं तो ठीक हूं पर तुम तीनों कहां पर गए थे तभी इशानवी ने कहा वह हमने सुबह से पेट पूजा नहीं की थी ना तो इसलिए सोचा की पेट पूजा करके आते हैं इशानवी की बात सुन विवान ने कहा ह तो खुद पेट पूजा कर लिया मेरे लिए नहीं सोचा मैंने भी तो पेट पूजा नहीं की है क्या इस छोटे से मासूम बच्चों के लिए तुम कुछ खाने को नहीं लेकर आ सकते थे तभी इशानवी ने भी विवान की तरह ही बोला अगर हम छोटे से बच्चे के लिए बाहर से खाना लेकर आते तो हॉस्पिटल के सारे स्टाफ मिलकर हम तीनों को अस्पताल से बाहर फेंक देते क्योंकि आप पेशिंट है ना पेशिंट को बाहर का खाना अलाओ नहीं है इस अगर दोनों चुप नहीं हुई तो सच कह रहा हूं दोनों को ही यही से फेंक दूंगा